हलो यू आल मा लवली बड़ी सारे शतानों को बुला रही हूं यहां पे मैं क्योंकि ले आए हूं एक बहुत इंटरिस्टिंग इमोशनल चाप्टर येस जो चितने शतान होते हैं वो उतने ही जादा इमोशनल भी होते हैं ये बात हमें पके से पता चल चुकी है इतना प्या आप ही की बुक हॉन बिल का ये चाप्टर अग्ट इस चाप्टर का अगर हम एक साथ में सब जोने हो सकते हैं तो हमें डरने की कोई जरूरत नहीं हमें कोई भी नहीं मार सकता है क्या ये इतना बड़ा नेम है इस चाप्टर का अक्चुली तो नेम है वी आर नौट अफरिट टू डाय हमें डर नहीं लगता है मरने से लेकिन इस तरीके से ये जो चाप्टर का नेम है ये पूरा डायलोग को कोट किया गया है और उस डायलोग का बहुत डीप मीनिंग हो देर डिस इस चाप्टर जहां पर एक फामिली जाती है वोयाग पर और उस वोयाग से रिलेटेड जितनी बाते है वो सारी बताई जाएंगी नाव अभी आप देख रहे है अब आउट दॉथर में मैंने सिर्फ नाम लिखा है जॉर्डन कुक अन आलन इस इनकी बारे में इ जैसे कि आप एक बॉलिवुड मूवी देखते हैं या हॉलिवुड में अगर आपने देखा होगा बहुत साइंस विक्शन टाइप की मूवी होती है जहां पर तूफान आ रहे हैं पानी हैं समुद्र है और बहुत सारी चीज़ें वही सारी चीज़ें बस आप रीड होगे यह वहाँ विजुलाइज करते हैं वहाँ पर देखते इमाजन करते हैं लेकिन यहां पर हम सिफ रीड करेंगे और आपने कही बार सुना होगा ना कि ऐसे ही स्टोरीज को लेकर कि उनके ऊपर मूवीज बनाई जाती है तो हो सकता है प्र रिलेट कर सके उसी तरीके से सुप अबाउट यहां पर क्यों है यह बिकास देखना है नेम इंड नेम इस जॉर्डन कुक अड एलन इस नव वाय दिस पिक्चर इस यहां पर क्यों है यह बिकास दिस इस अ थ्रिलिंग चाप्टर और इट गिवस अले गूसबंस एवरी ताइम बीड रीड नीव कहां जा रहे हैं क्यों जा रहे हैं क्या हो रहा है everything है I'm going to tell you so firstly what you can see that there is an idea overviews लेते हैं हम की जो फामिली है जॉर्डन की जो फामिली है यानि नरेटर की जो फामिली है they decided mainly narrator और उनकी वाइफ जो है मैरी उन्होंने decide कि we will do a voyage किसी और ने किया था तो देखा देखी में कि हम भी करेंगे उन्होंने किया था हम भी करेंगे वैसा वाला तो decided कि हम अपने बच्चों के साथ में वायाज के लिए जाएंगे नाव फर्स्ट वर्ड काम सिया कि मैम यह होता क्या है यह वायाज होता क्या है तो इसका मतलब होता है समुद्र के रहा सहारे से अगर आप अपना ट्रिप पे जाते हैं तो उसे कहा जाता है जब तब आपने अपना लास क्लास किया कवर उसकी बाद में आपको लगा होगा है और हम वो देखने वाले हैं है और हम वो देखने वाले हैं तो फॉर्स्ट अपॉट आप पॉर्स्ट पॉट बच्च्छे तौको इंपका नाम है मैरी अचा नरेटर की दो बच्चें है एक है Suzanne and एक है जुनातन ओके Suzanne and जुनातन तो दैस जो है seven years old है और जुनातन जो है वो six years old है तो यह तो चार जने होगा एक family के that means एक family गई है कहां पर वो आज के लिए निकली है और वहां पर उन्होंने adventures देखें और अखिर तक उन्होंने कैसे सर्वाइब किया है वो देखेंगे साथ ही साथ में you will get to know two more names और वो दो नेम किसके है वो है Larry Wiggle and Herb Sigler यह कौन है अगर आप समुद्र के सहारे that means you want to go to for a voyage तो आप ship में जाएंगे definitely हम इतनी functionality नहीं जानते हैं हमें उसको इतना operate नहीं कर सकते ship को तो ship पे हमें help करने के लिए assist करने के लिए कोई लोगों की जरुवरत होती है and they are these Larry Wiggle and Herb to Larry or Herb का नाम याद रख लेना they assisted and they were there all the time वो भी इस पूरी voyage पे उनके साथ में थे okay so I can say that they helped or they assisted यह हो गया पात पूरा characters की पूरी story के कौन-कौन यहां पर आपको मिलेंगे अच्छा यह story कर रहे हो तब आप हमेशा याद रखना that like history we learn dates उसी तरीके से आपको यहां पर भी dates को learn करना पड़ेगा because majorly what we find it out कि questions जो है वो date-based पे ही आते हैं इस दिन क्या हुआ था questions आपको पूचे जाएंगे आपको so always remember the dates मैं फिर से बतारियो dates आपको मैं यहां पर highlight करके बताओंगी कब-कब क्या क्या हुआ था पूरी series में याद रखेंगे okay let's get started so this is about the lesson is lesson में बताया in July 1976 कब की बात है तो सबसे पहला date आगया हमारे पास में July 1976 narrator joke itness okay he is 37 years old and he is a businessman as well his wife Mary and six year old son Jonathan I told you and seven year old daughter Suzanne ticket so they are like first of all who plan to plan Kiatta Zunath sorry plan Kiatta kisner narrator now or unki wife marina that they will go for a voyage and then they set sail from Plymouth yeah happy upka jageka nam asap that the question can come that from where they started okay their watch kaha se unho ne voyage start kiya tha to Plymouth England yad rakhna hai aapko na korn korn thay so you can tell everything about them kira 36 year old 37 year old businessman his wife were married and two children okay now they wish to go around the world on a long sea journey as captain James cook important one important one again that they were more inspired by yeh jo family hai yeh kis se inspire hoke is one a watch pere jana chaathe thi thi to unka naam hai captain james cook to captain james cook hai unhoon ne 200 sal pehle isi tariqe ka koi voyage kia tha aisa sunne me tha to that's why they were inspired and they wanted to do this kya hum bhi unki tarah hi aisee jayenge ab dhekho me ri baat suno jab in ko kis ki jana hai water bodies ki through jana hai innei samudhra ke sahare sahare nikal karke hai wahaan poori world tour ki tarah karna hai to definitely they need a ship unhain kis ki zarurat hooghi ship ki zarurat hooghi ship ki functionality operation sab kuch aana chahi toh aisa nahi ki aap yi story sunne ki baat me inspire hojao aur kao ke hum bhi nikal padehengi samudhra ke raastte and we will also go for this adventurous tour aisa nahi karna hai ah agar hama hai thoda sa introduction do and ah i tell you about the background of the narrator to narrator na ah isse belong kertethe aur unka yi passion tha ah they were like into all these activities to unko bhot saara knowledge tha that's why unhoney ye opt kiya tha okay now so aap ne captain james cook ka kaha zikra hua hai ye yad rakhna hai and kiyo hua they started and ah they started in 23 meters 30 ton wooden huddled boat named wave walker again this is important for you wave walker what is wave walker wave walker is the name of the ship so ship ka naam kya hai yi unka jo boat hai or jo ship hai us ka naam kya hai its name is wave walker all the important points harik cheese detail me batahongi aapko itna to confidence abhi tak ho chuka hogga definitely ki aisa nahi hai ki summary means like um kara diya chal diya aapka one shot me matlab exam ke ek din pehle bhi if you are going to watch this on record as well to aapko saari cheeze like all the questions you can attend it itna achse se me detail me chai short ho long ho harik cheese aap karpao geaten okay for that note and on that note you have to do is like karo falafat se and zarur se sure kariyega moving ahead the first part of their one lakh five thousand kilometers long journey went smoothly when they started samaj na jabun hona start kia when they started it was very smooth and they were having like fun and enjoying it toh kuch bhi dikkat nahi hoi thi so shuruaat bhaot achse se hoi thi legin keha sakte hai na ki ye aage ane wale jo khatra hai uski pehle ki silence thi waisa wala part tha yaha pe so the first part of their one lakh five thousand kilometers long journey went smoothly then they reached cape town phir yaha se shuru hoti hai in ki journey jaha peh they they like um face many hurdles there are so many obstacles or unki ship joh hai wo kaisi paani keo parwaves keo paris tariki se soar karthi hai wo sari cheeze kapse shuru hi after they reached cape town so cape town again is an important place here from there they hired two crewmen to cape town so nana dokumen ko hire kya tha and their name is larry and herb johan betale hi bata chukye they help them tackle the rough sea of the southern indian ocean toh aapko yaha peh ye part again yad rakhna hai what that which is the part hardest part to travel or which is the hardest part to sail that is southern indian ocean does rough sea part is there only okay moving next joham itse aage barte hai to jump second day first day was very smooth and they uh they went till cape town cape town tuk chale gai tha hai ab second day ko kya hua second day out of cape town they started to encounter strong windstorms jib dousra din whana dousi din hi bhoat zore zore se tuffan ane lagya and they face wind windstorms ab windstorms ki wager se kya hooga ab ship ko imagine kije like i will take you this part to dekho yaha peh sari inke kya hote hai is tariqe se flags lagya huay hoote hai ab jab ship ke flags ke uper bhoat zore se hawa chalegi blow hogi hawa to definitely wo balance up na idhar udhar khoyega ya aas pas me bhoat zaga hawa honi ki wajah se jo pani hai wo bhi wapas se uchha lo karke us mein aega so this kind of things you will relate it windstorms did not worry about the narrator but the height of the waves was alarming up to 15 meters above that was high as main mast ab main mast kya hoota hai dhekho this is the ship okay ek piaara sa chota sa bachpan wala ship banaati hoon ye jo main mast hoota hai yani ki ye ek main yaha pe ah ah pole type hoota hai jis ki o per flag hoota hai abh ye kya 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 raha hai ki it was not the windstorms jis ki wajay se parishan ho raha te narrator no windstorm ki wajay se tufan ki wajay se ah nahi parishan ho raha te but jo pani ki waves hai wo pani ki waves kya kar raha te like pani ki waves yaha honi chahiye but they were going up to 15 meters aur wu main mast jo hai yani ye jo main pole hai main mast hai wahaan tak touch kar rahi thi and that made worried narrator is wajah se narrator jo ho gai woh parišan honne lag gai now date again on the 25th of december again aaghi thoda thoda aisa tariqe se hi aya hai that they have described more about that how the windstorm occur and all but ah abhi hem ko samaj me aagya hamna idea le lia hai i'm now coming to the main point ki 25th december ko kya hua now before i go there i must tell you like because aap logon ko pata chal gaya hai that ye jo hai ye kahi na kahi aapna vacation time period holiday ko enjoy karne ke liye gai te so they were there to enjoy their new year and for that to isi liye dekna aap sari dates ka baati hai sir aap dekho foreigners jo hai uz ayatar jo visit karte hai india wo kap karte kyunki unka ye time period december se january hamayasha free ratan day more come in this time period december se january ke bich mein toh they are also going in this time period only toh saari time period yad rakhne ka tari ka ye hai ki december se january ke bich mein now 25th december as we all know that it is celebrated as christmas day kya hua uzdil the writer's ship reaches in the southern indian ocean that was about 3500 kilometers to the east of cape town very important very important question i if the question occurs like this or if the question is asked like this that on 25th of december where was their ship or where they entered the 25th of december ko writer ki jo ship hai wo kaha pauchi southern indian ocean mein and it was about 3500 kilometers to the east of cape town the family welcomed the new year on the ship or family new year bhi kaha pe vahe pe welcome show kyunka new year tabse he start ho jata hai now abata hai second of january ki baat janiki first important date may nebata di aapko 25th december 25th december ki baat me jo main important date hai that is of 2nd january there came an ominous silence with no wind and a big roar what sounded like thunder turned out to be a big wave that wrecked hawk on the ship yaani ki tufaan se ane se tufaan ke ane se pehli ki jo shanti hai wo chai hoi thi wahan pe kuch bhi nahi tha nothing everything was smooth sorry second of january ko second of january ko everything was going smooth kuch bhi nahi tha hawa bhi nahi chal rahi thi but all of a sudden a big roar and it sounded like thunder or aisa lagra ta thunder matlab ki jo baadal garaj te hai baesi wali awaze aane lag gai thi and then a big wave that dragged hawk on the ship or it itni zor se paani ka uchhal aya ship ke upar ki poori ship jo hai wo bheeg chuki thi the narrator was wounded in the process wounded matlab ki ghaav ho gaya that he was injured narrator jo hai wo kya ho gaya injured ho gaya he was like when this all happened to us what unko lag and so was suzanne as well as not only narrator but unki joe bachy hai suzanne us ko bhi bao za da lag gai thi unke head pere bao za da uh cho ta ga gai thi and then gradually hum dekhen ga aga slowly ke outtai ki unke swelling swelling a jati and all as the ship was about to capsize another wave herald arha upright से जब शिब अपने आप को वापस से बैलेस करना चाह रही थी और उस वेव से पच करके Ah स्टीबल होना चाह रही थी अगेन एक और बड़ी सी वेव आती है और फिर से वह से क्या कर देती है रढ वह बैलेंस को खो देतीyr तर आग्सिस वाइफ तो है नुटिय व्यापने के शिपटी विख सब्सक्राइब बॉट सब्सक्राइब करते यानि की शिप चला रहे ते लेकिन जब यार बार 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 वह जा रही थी और पानी अंटर कर रहा था इन दर शिप आव ऑठा को वहां जा कि उसको rescue करने की जरूरती पानी को शिप में एंटर करने से बचाने की जरूरती तो ही कॉल हिस वाइफ उसने अपने वाइफ को बोला that you handle the wheels and मैं तब तक जा करके rescue करता हूँ it's written there this problem was accompanied by the other issues like blocked hand pumps and a short circuit in the electric pump as well so अब क्या हुआ जब पानी आया उसके साथ-साथ में देवा other issues as well जो कौन-कौन से थे like issues like blocked hand pumps उद वहां पे जो hand pumps है वो block हो चुके थे एक short circuit भी हो गया था in electric pump जो electric pump लगावा होता है उस electric pump में भी क्या हो गया short circuit हो और that's that made it more worse इससे क्या हुआ वहां की तो situation थी वो और worse होती जा रही है एक तो ship के परेशानी उपर से waves की वाज़े से ship में पानी आ जाना waves बार-बार ship को जो है वो unbalance कर रही है और साथी साथ में ship के अंदर जो बच्चे हैं उनके पास में छोटे-छोटे से six and seven years old they were there उनको handle कौन करेगा और उसके बाद में यह सारी issues भी हो ना so it was like मतलब हम कह सकते एक पैनिक वाला situation create हो गया था the narrator and his crew spent the whole night pumping steering and working on the radio to issue मेरे calls Suzanne's injury on her head had worsened अब उस रात को सबने मिलकर कि जो भी सारे issues थे उनको solve करने की कोशिश की electric pump को ठीक करने की कोशिश की उनने कंटाक्ट भी करने की कोशिश की बागी सब जगे ताकि कैसे भी करकी वो मतलब safe हो सके and अपने आपको secure कर सके और इसी दुरान में जो Suzanne के head पे लगी थी वो और ज्यादा worse होने लग गया था okay moving ahead अब second january मैंने बताया that means it was more important 3rd january was not written there to up important क्या आगे आपके पास में 4th january कि 4th january को क्या हुआ after 36 hours of pumping उन्होंने कितने hours तक pumping किया था 36 hours तक pumping किया है उस ship में तो याद रखो 2nd january then 4th january 36 hours of pumping के बाद में the water level in the ship had come down to a few centimeters यानि 36 hours तक उन्होंने pump करके पानी को नीचे करने की कोशिश की तब जाके कुछ centimeters तक पानी कम हो गया owning to the severely damaged condition of the ship they hoisted the storm ship instead of the main mast and headed towards the island अब उन्होंने क्या किया जब हम बात करते ship की तो ship पे आपने देखा जैसे मैंने example दिया था this was the main mast रहना अब वो क्या सोच रहे है देवर थिंकिंग लाइक मेरी शिप थोड़ी सी अच्छी है okay ज्यादा अच्छी है okay so जो condition थी उसको कैसे ही normalize किया उन्होंने and severely damage हो चुकी थी ship को अब उन्होंने क्या क्या उस house को है उपर उडाना किसी चीज को उपर उच्छालना like उसे house कहा जाता है so they hoisted the storm trip instead of main mast मतलब उन्होंने क्या किया जो यह main mast है उसको उपर करने की बजाए जो storm trip था यह भी एक ship का ही part होता है उसको उन्होंने hoist किया था and then they headed toward the island और आसपास में कहीं पर आइलेंड देखकर के वहां पर स्टेक करने की कोशिश की बिकास देर वस सम्थिंग इन दे वाटर और वाटर के अंदर कुछ होने की वज़ए से उनकी शिप भी उससे परिशान हो रही थी और आपको बताऊंगी तो 4th को किया उन्हाने उन्हाने में मैंस की जगे जो यहां पर अमने देखा उसको हुआस किया था 2nd January को क्या हुआ था वह हमने यहां पर देख लिया अगे आते हैं 4th January हो गया 6th January the wind became less severe now तो अब थोड़ा सा मौसम जो है वो ठीक होने लग गया था हवा भी थोड़ी सी कम मतलब उस तरीके से जितने तेज से फ्लो कर रही थी उतनी तेज से फ्लो नहीं कर रही थी the narrator got a reading on the 6th 10th and he made a quick calculation अब इस वक्त क्योंकि यह सारी चीज़ें हो रही है and they were going through from last few days तो वो यहां पर calculation करने लग गए narrator कि किस तरफ जाना चाहिए कितने टाइम तक क्या रहेगा मौसम and all these calculations he was doing in his mind कि क्या situation है मुझे क्या next step उठाना है उसके लिए उन्होंने calculate करना शुरू किया she came in and gave him a card she had made उसी वक्त कौन आती है Suzanne आती है यहां पर कौन आएगी Suzanne आएगी उसको सुझ भी कहा गया है इस chapter में उसे सुझ भी कहा गया तो इस वक्त जब वो calculations कर रहे है and he was thinking कि कैसे भी मैं मेरी family को बचा करके यहां से बाहर लेकर के जाओं सुझ आती है उसके हाथ में card होता है वो card उन्होंने सुझ ने बनाया होता है और वो उनको देती है she had drawn caricatures of Mary and the narrator that means उसने अपने mother and father के caricatures का मतलब simply बता देती हूं जैसे अभी मैं अपने आपको नहीं बना सकती as it is मैं as it is बना लेती हूं तो sketch होता है लेकिन मैंने क्या किया इस तरीके से बना करके बता दिया तो this is called as a caricature यानि उसका चोटा सा model form में जो होता है उसे caricature कहा जाता है तो उस कार्ड पर सुसने किसने कार्ड बनाया सुसने कार्ड बनाया था उसके कार्ड के उपर कौन थे Mary and his father her father वो दोनों थे it also had a message उसके अंदर एक message भी था जो कि express कर रहा था love and thanks कि thank you and I love you all I love you both so much क्योंकि आप हमारे साथ में always है और आप हमेशा हमारा साथ देते हैं हमेशा आप हमारे साथ में रहते हैं as well as you like protect us from any hurdles तो यह सारी चीज़े उन्होंने इस तरीके से message में लिखी थी अब दो बजी की करीब क्या होता है at around 2 p.m. after checking calculations narrator ने सारी calculations check कर ली the narrator asks Larry to stir a course of 185 degrees very important question mcq form में आपकी question आ सकता है that narrator ने किसे Larry को पहले किसे वील संबालने को बोला था Mary को his wife अभी यहां पर Larry को उन्होंने क्या कहा that you must stir a course of 185 degrees उस तरफ उनको तरफ करना है and he could then expect to see an island at about 5 p.m. और इस तरीके हैं लेकिन पांच बजे आइलेंड पर पहुंच जाएंगे timing is also very important दो बजे उन्होंने एस दे सीजन लिया calculation करके कि पांच बजे आराउं एक आइलेंड पर पहुंच जाएंगे then he went below climbed on his bunk and dozed off तोड़ी सी उन्होंने doze off करना मतलब थोड़ी सी नीन लेनी की कोशिश करना होता है he woke up at six अब वो कितने बजे उठे वो छे बजे उठे john entered and asked if he could embrace his daddy she was right behind him they called him the best daddy in the whole world and the best captain they informed him that they had found the island then abhi यहां पर क्या हुआ फिर that around 6 p.m. उनकी आग खुली okay he went there उन्होंने बता दिया था Larry को उन्होंने इंस्ट्रक्ट कर दिया that 185 डिग्री पे मोड पे we will get a island at around 5 and he then doze off doze off मतलब सोने चले गए थोड़ी से जपकी ले लिए and he woke up at five six और six p.m. पे जब वो उठते हैं there was a con Jonathan John आता है John आता है और वो John कहता है कि क्या में अपने फादर को embrace कर सकता हूं embrace करना means hug करना प्यार करना so क्या वो अपने फादर को अपने डैडी को hug कर सकता है and then उसके जब पीछे कांती सुस भी थी and all the family time good happy family time was there and they called him the best daddy in the whole world यहां पे जब बेस्ट डैडी वाला पार्ट आता है तब यहां पे यह एक बात याद रखना that when सुस गेव दी कार्ड that time it made the author think about that how how powerful he can be and the children are only only dependent on him वो बच्चों को लेकर आया है यह बच्चों को बचाने का उसका chance है and also यह सारे जो emotional वाला gist part है वो उस वक्त हो चुका था उसका and that's why he thought कि मुझे कैसे भी बच्चों को बचाना है और उन्होंने पूरा time लगा करके कि अपना calculation सही बचा करके यह अच्छे से कर दिया था so at last what happened that they said that you are the best daddy and you are as well as the best captain in the world history के से उन्होंने बोला and at last they found the island and वहां जाकर वह पहुंचेंगे Amsterdam island वहां पर कितने denizens मतलब denizens means native वहां के कितने लोग 28 natives थे वहां के रहने वाले कितने थे 28 denizens थे उन्होंने उनको welcome किया the nerve dying and optimistic attitude made it possible for them to survive amidst and situations उनका जो nerve dying that means मरने तक भी साथ रहेंगे कुछ भी हो रहे हम एक दूसरे का साथ देंगे और उन्होंने अपने efforts लगाते रहे efforts के साथ में काम करते रहे यह जो attitude था positive attitude और optimistic attitude के कुछ भी हो जाए अच्छा ही होने वाला है the way we look forward की अच्छा ही होगा optimistic way जब लेकर चलते आश्रावादी विचार लेकर के चलते हैं in that way it was all possible and that's why they survived and is he gets out such me what is the main point is they all like uh they all had their back mutluck you open a ik dousra ke saath me khadaya way they they all had their back mutluck like make out you my I have my family at my back that means he made a past me made a poorie family ka support so similarly they had their back means he was a big side like do so kiss at me today they were supportive and they were even like agar me about crew source the source अगर कही कुछ भी नही कर पारी थी not like uh of giving any help तो भी वो encourage कर रही थी and boosting up अपने फादर को तो यह सारी चीज़े आपने पूरे चाप्टर में देखी है children's courage and optimistic attitude give them extra strength to fight and survive main important line again here so मैंने सारी जो important important lines है वो सारी बता दिये कि जो बच्चों का नजरिया था that means the children how they were behaving it they were not showing tantrums they were not that mom malab rona dhona chalana mujhe leke dekal nikal al do yaa se kaisi bhi karra these were they were like very calm and they were uh standing uh chin up boltona chin up karke matlab keep them proud and uh keep the moment ki johora hai hum face kareng a family ke saath may besa karke unhwana pura chse is cheese ko or is poor a jo adventurous trip raha tha isco survive kar liya tha so that give them extra strength to fight and survive now glossary में आज में कोई भी word meanings नहीं लाकर कि यहां पर एक main ship के सारे parts लेके आई हूँ because all the questions can be asked from this जो भी हो सकता है आपको question यहां पर देखो यह रहा I'll tell you इस ही मैं से question आ सकते है glossary के सारे parts बहुत सारे words रो है आपके chapter में यहां पर यूज किये गए है so that's why it's the best thing I think कि आपको image कि तुरू समझा दू this is the main mast what you can see this is the main mast then this is the top castle और उसी तरीके से stem है यहां पर रकव है carval planking है then उसी तरीके से bow है book head है यह थारी चीज़ फोर master की बात करे में की बात करें टॉप सेल की बात करें यह सारी की सारी आपको याद करनी है when you read the chapter you get to know more words about ship the ship का जो थोड़ा सा एक बोल सकते है लेबल diagram है उससे जरूर से पढ़के जाएगा before your exam because आपके answers में यह help कर सकता है about the ship now I hope that you all love this chapter and somewhere you imagine as well कैसे बच्चों ने वहां पर help किया होगा कैसे father एक तरफ emotional हो रहा है बच्चे घर रहे हैं फिर भी बच्चों के पास नहीं जा पार रहा है और वो ship को handle कर रहे हैं वीव यहां पर टकरा रही है ships and all so यह सारी चीजे आपने बहुत अच्छे से समझ ली होगी and I hope that abhi you all are ready to give the answers so let's get started with three two and one very quickly आपको answer देना है किसके mcqs के and I hope that you like this the way I am teaching her and the way I have gathered all the main content to present in front of you आपके सामने सिफ main content लाई हूं बाकी सारी चीजे तो देखो story form में story teller की तरह पूरा बता सकती हूं but your time and your energy is really like they matter a lot and that's why यहां पर मैंने just इतने अच्छे से बता दिया है आपको the question is what was the weight of the wave walker पहली पहली ही I think slide में मैंने आपको बता दिया the correct answer of this a b c d just don't write a b c d write the weight as well उसका वे भी लिखेंगे आपकी 30 तन का था 23 तन का था 100 तन का यह 105 तन का so your answers are welcome in the comment section with smiley second question is where was the author when he got the information about uh the amsterdam from kids kaha the author kaha the job unko padha chala that they have reached the island of amsterdam kaha the in resting place in captain's cabin on deck or near f you know that he went to dose off unhain sona jana tha toh wu kahaan gaya hoongi definitely a in resting place b in captain's cabin captain ke cabin me the on deck the ya d near after you are going to give the correct answer I know that very well let's move ahead with the third and detailed answer very important answer to describe karna hai ya hapa mental condition yeh jo questions hote na yeh aapke value based questions hote hai aap se aapka view poochha jata hai aapke ideas aapke perceptions ko poochha jata hai not only in this but boards me bhi is tariki ke hauts question aate hai so that's why may ye question yaha pe liya hai hoon that describe the mental condition of the voyage on 4th and 5th january that means aapko sirf or sirf 4th or 5th january wala yaad rakte huye baat karni hai ab must be you thinking ke ma'am humne 4th january dekha hai aur 6th january dekha hai so what about 5th january so we will get to know nothing much happened on that day but still have a 4th ko continue rakte huye answer dena hai okay so on the 4th of january the voyagers felt relieved after 36 hours of continuous pumping out water they had their first meal in almost two days yaad rakna hai ki on 4th of january they had their first meal doh din ke baad me unhoney khana khaya tha on 4th of january and their respite was short-lived they faced dangerous situation on january 5th as well fear of debt loomed large and they were under great mental stress aur 5th january ko fir se isi tariki ki situation create honne lag gai thi again the windstorm came aur usi tariki se vaapas se wahi sari cheezo ko face karne ke liye they were getting ready okay now the next question how does the story suggest the optimist sorry optimism helps to endure the direct stress okay endure means what endure means what endure karna matlab kya hotta tell me the word in the comment section agar apko meaning patahe because it's not the first time we are knowing the meaning apko zaroos acche se patah endurance ka matlab kya hotta persistence ka matlab kya hotta determination ka matlab kya hotta apple sari words class eight ki fit me kay nah kahi paray haray sikha and john a way hab so what does sorry how does the story suggest kya say you so story suggest kartina optimistic askroesarradhi jo tarikah hota they said to endure the direct stress ki aap se hen karo indoor karna means kya hotta se hen karna so ap kya kua du direct stress a upcase omni sec upna loo welly and then react time kya kata empaili respond कर देते हैं रिसपॉंड भी तक तो रो रो के बड़ा हाल कर देख कर के डिफ़िनेटली तुम्हारी मम्मा का बुरा हाल हो जाता और फादर फिर अकेले नहीं संभाल पाते ये सारी चीज़े हमें हमारा क्या करना है head up रखना है always अगर कोई भी सिच्वेशन हमारे सामने आती है तेन अब भी लैक वी रिलाक्ष और देंग कि वाट इस दो राइट नव राइट नव राइट चलिए सब्सक्राइब करना है तो उनके थू पानी अंदर आ गया था राइट राइट पूरा आंसर आपको ये जिस्ट बता देगा अगर आपको पूरा आंसर ये वाला लर्न हो गया then you can give any answer or any question asked to you second january से start किया that Larry and Herb ने start किया the pumping out water pan panikonikala they work continuously for 36 hours I think हमने यही बात की ती यह रहा previously for 36 hours तक उन्होंने वो पाने निकालने की कोशिश की it was a result of their continuous pumping that they reached the last few centimeters of water on january 4th so important बात वापस मने यहां पर बता दी है they remain cheerful and optimistic while facing extremely dangerous situation they were there अभी इस तरीके से वो फिर भी क्या थे always excited थे always cheerful थे that we can do it we can do it अगर कुछ भी नहीं होता है जैसे chapter का name है that means what the name of the chapter means and it tells everything uh togetherly की अगर हम साथ है तो डरने की क्या बात है like that they have faced and the narrator did not lose his courage as well to mean narrator है जो इस ship को भी चला रहते हैं and everything तो उन्होंने courage hope or presence of mind को ध्यान में रखते हुए faced every problem and he did not worry about the loss of equipment he used whatever was available there and his self-confidence and practical knowledge his self-confidence and practical knowledge help them to stir out of this storm and reach the uh Amsterdam island okay Amsterdam island jotha wahaan peh paunche and Mary stayed at the wheel for all those crucial hours or tab tak joe Mary thi woh kahaan thi Mary was handling the wheels or woh wheels ko chala रही तो it's like a women empowerment wali baat ho गये कि वाओ देखो अगर वो सब calculations कर रहे हैं वो देख रहे हैं कि कहां कैसे किया जा सकता है तो a lady a female she is handling the wheels of the ship और वो वहां पर उसे crucial hour में अपना योगदान दे रहें contribute कर रहें she did not lose hope or courage either उसने भी lose नहीं किया hope और हम निकर लेंगे हम यह साथ में पूरी family time Samna कर लेंगे like that was so this was all about the chapter last while a john sir had definitely yad kar lena मैंने पूरा answer isi तरीके से बनाया आपके लिए कि आप एक भी point वहां से लेके अपना खुद का अंसर दूसरा create कर सकते अगर को question पूछा जाता है तो definitely you would have loved this chapter and the way I have explained it and if you liked it if you have any queries you can tell me in the comment section as well saati saatme agar aapko kuch bhi poochna hai share karna hai because abhi you have grown up right you are all are grown up so if you have any queries any doubts anything so you can tell me in the comment section I'll meet you with the demand of yours or what you want in the next one so till then tharaos bye bye and thank you